Hello hi guys, welcome back to your own academy Abhi academy. दोस्तों मैं लेकर आया हूं आज आपके सामने ccsu का जो BA BSc BCom यानी कि यूजी का सेकंड ईयर वाला एग्ज़ाम होने वाला है तेरह तारीख को, संस्कृत का लैंग्वेज वाला, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपको देखने को मिल ही जाएंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या है साथियों, क्वेश्चन आता है महान विभूतियों के जीवन परिचय पर। तो मैं आपको इंपॉर्टेंट बताता हूँ कणाद, पाणिनि और मनु, इन तीनों की आप जीवन परिचय जल्दी से याद कर लीजिए, क्योंकि इन्हीं में से आपको देखने को मिलेंगे जिनमें से आप दो लिख सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा शाम वाले वीडियो में मैं फिर से आपको दो तीन इंपॉर्टेंट बता दूंगा जिनको आप याद कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद दूसरा है पर्यायवाची शब्दों से संबंधित, पाँच नंबर का ये भी आएगा। तो मेरे पास जो इंपॉर्टेंट पर्यायवाची शब्द हैं वो है अग्नि, जल, चना, पैर, फूल और इसके अलावा और भी हैं। दोस्तों या तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर ऐसे ही पढ़ लीजिए, छोटे छोटे से ही हैं, आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके अलावा जो है शाम वाली वीडियो में और इससे पहले दोपहर वाली दो बजे वाली वीडियो में मैं आपको इससे भी ज़्यादा कुछ इम्पोर्टेंट जो एम पर्यायवाची शब्द हैं वो बता दूंगा। इसके अलावा इसी वीडियो में और हैं नेत्र, इंजीनियर, गधा, उड़द और जामुन। तो इन सभी को आप याद कर लीजिए। इनमें से छः आपके सामने आएंगे एग्जाम में, उन छः में से पाँच करने होंगे एक एक नंबर के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप इनको ज़रूर याद करिएगा। उसके बाद हमारे पास जो है क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए आएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री नाम से आएगा। आपको क्या करना है, इसके प्रसंग में एक लिखना है। प्रसंग क्या लिखना है दोस्तों, सेम ही रहेगा। आप बस इतना याद रखिए कि क्वेश्चन नंबर तीन में जितने भी श्लोक आएंगे हिंदी अर्थ के लिए वो सारे जो है भगवत गीता से आएंगे, तो आपको भगवत गीता से संबंधित ही इसमें प्रसंग लिखना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब भगवत गीता में जो है श्री कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश दिए थे, तो उसी के हिसाब से आपको सभी में सेम ही लिखना है, कुछ अलग नहीं है, बस हिंदी अनुवाद थोड़ा सा अलग है। तो हमारे पास जो इम्पोर्टेंट है वो हैं जो आपको दूसरे नंबर पर दिख रहा है, अविनाशी तु तिद्विद्धि येन सममिदं ततम। इस प्रकार से आपको जो है कुछ वर्ड्स याद रखने, आपको याद आ जाएगा कि ये तो वो वाला श्लोक है, इसका हिंदी अर्थ ये है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद जो दूसरा श्लोक है वो है क्वेश्चन नंबर फाइव पर जो दिख रहा है आपको, न जायते म्रियते वा कदाचिन्नाय भूत्वा भविता वा न भूयः। इसको भी आप कुछ वर्ड्स आप आपको याद रखने हैं, इसके बाद जो है तुरंत आपको हिंदी अनुवाद इसका याद आ जाएगा। ठीक है, और प्रसंग और संदर्भ जो है वो सेम ही रखना है, कुछ अलग नहीं करना है, बस इतना याद रखिएगा। ठीक है, इसके अलावा एक और जो हमारे पास श्लोक है वो है नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः। इसको भी आप इस तरीके से याद रख लेंगे, कुछ वर्ड्स याद रखने हैं, हिंदी अनुवाद आपको याद आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा एक और है हमारे पास जो इसी में से आएगा, भगवद गीता में से, वो है अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्त मध्यानि भारत। इसको भी आप याद रख सकते हैं, हिंदी अनुवाद बड़े अच्छे तरीके से लिख लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा जो है इसका ये हिंदी अनुवाद है जो अभी हमने श्लोक बताया था, इसको इस तरीके से कर सकते हैं।
तो इसी के साथ दोस्तों इस वाले वीडियो में बस इतना ही। फ़िलहाल आप इस सब को अच्छे से रिवाइज़ कर लीजिए, इन्हीं में से ज़्यादातर क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल जाएंगे। और आज सुबह जो लाइव क्लास चलने वाली थी वो कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स की वजह से हम कंडक्ट नहीं कर पाए। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो शाम को आपसे लाइव मिलेंगे यूट्यूब पर Abhi Academy पर, ठीक है फ्रेंड्स। उसमें आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए जाएंगे कल वाले एग्ज़ाम के लिए। तो तब तक के लिए आप तैयारी करते रहिए और यूट्यूब चैनल Abhi Academy से जुड़ जाइए। And wish you happy exams.